नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। जैसे कि आपको पता है कि UPSSSC से जुड़े सभी अपडेट हम लेकर आपके सामने उपस्थित होते हैं और थंबनेल देखकर आपको पता चल गया होगा कि आज हमारा जो आज वीडियो का पर्पज़ है वो क्या है। तो दोस्तों, बहुत सारी क्वेरी हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, सबको लेकर हम आपके सामने आए हैं और क्या-क्या होने वाला है इसमें सुधार, सब चीज़ को हम करेंगे एक एक टॉपिक पर बात। तो देखिए, कनिष्ठ सहायक, आपको पता है कनिष्ठ सहायक के पद थे, सबसे बड़ी पोस्ट थी कनिष्ठ सहायक में, सॉरी सबसे ज़्यादा पोस्ट थी कनिष्ठ सहायक में, पचपन सौ बारह पोस्ट थी। शॉर्ट लिस्ट आ चुकी है, सबको पता है। मैंने इस पर तीन वीडियो कल भी बनाई थी। तो चौ दो लाख तैंतालीस हज़ार आठ सौ इक्यानवे बच्चों को लिया गया है, जो कि लगभग हमारे चवालीस पॉइंट दो पाँच गुना है। और औसतन जो मेरिट गई है वो कितनी गई है, पचपन पॉइंट पचपन पॉइंट आपकी दो दो ये कट हो गई है। कंपटीशन बहुत कम है। अब ये बात सुनकर ना तुम्हें अजीब लग रहा हो कि बहुत कम है, मतलब इतने बच्चे ले लिए, कंपटीशन कम कर। दोस्तों ये ज़रूरी नहीं कि सब पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इसमें आधे से ज़्यादा कैंडिडेट वो हैं जो टाइपिंग नहीं जानते। सीधी बात यह है कि जब शॉर्ट लिस्ट पंद्रह पॉइंट दो दो पाँच पर जाने के बाद भी इतने ही बच्चे मिले हैं, इतनी कम कट ऑफ, तो तुम्हें पता है कि बहुत कम नंबर वाले बच्चों ने ही इसमें आवेदन किया है। बहुत सारे कम नंबर वाले बच्चों ने ही इसमें क्या करा है, आवेदन करा है। ये तो आपको पता चल ही गया होगा। इसका रीज़न यही है कि बहुत सारे कम बच्चे वालों बच्चे जो हैं वो ऐसे हैं जो पचास से नीचे नंबर लेकर आए। अब आपको पता दो हज़ार बाईस के पैट में अगर वो पचास से भी नीचे कम नंबर, पचास से नीचे नंबर लेकर आए हैं तो उनकी हालत कैसी होगी पेपर में। पैट के पेपर से तो अच्छा पेपर बनेगा, क्योंकि दो हज़ार बाईस का तेईस वाला नहीं, तेईस वाला पैट का पेपर अच्छा था, तो दो हज़ार बाईस वाले पैट के पेपर से तो अच्छा ही पेपर बनेगा, ठीक है। फिलहाल में अभी तैयारी के रुझान में कोई रहता नहीं कि तैयारी करनी है नहीं करनी। बहुत ज़्यादा बच्चे जो हैं डिप्रेशन में रहते हैं, तनाव में रहते हैं, मगर पढ़ाई नहीं करते। अगर सही बात मान के चलो ना, इसमें दो लाख तैंतालीस हज़ार बच्चों में अगर मैं सही बात मान के चल रहा हूँ तो कंपटीशन केवल चालीस हज़ार बच्चों में है, केवल कंपटीशन चालीस हज़ार बच्चों में है, ये आपको पता है। उन चालीस हज़ार में से तीस हज़ार बच्चे जो है टाइपिंग के लिए लिए जाएंगे, लगभग तीस हज़ार बच्चों को टाइपिंग कराएंगे। तो आपको चालीस हज़ार में से केवल तीस हज़ार अपना नंबर लाना है। परंतु हमारा पर्पज़ जो होना चाहिए पाँच हज़ार पे होना चाहिए, पचपन सौ पे होना चाहिए, तो हमारा स्कोर ऐसा अच्छा होना चाहिए। तो चलिए इसी पे बात करेंगे आगे। कंपटीशन बहुत कम है, एग्ज़ाम कब है तो मैं आपको बताता हूँ, तीन एग्ज़ाम होंगे, उसके बाद में आपको एग्ज़ाम होगा। ये पहला एग्ज़ाम जो होने वाला है वो कौन सा होगा, बीपीओ का। सबसे पहले एग्ज़ाम होगा। दूसरे नंबर पर जो आएगा वो इन्फोर्समेंट कांस्टेबल का, इन्फोर्समेंट कांस्टेबल का एग्ज़ाम होगा। और तीसरे नंबर पर जो है आपका ये junior assistant का एग्ज़ाम होगा, जहाँ तक हमें जानकारी मिली है, ठीक है। इन तीन एग्ज़ाम के बाद आपका ये, दो एग्ज़ाम के बाद आपका एग्ज़ाम होगा, ये आप, आप याद रखना है, ठीक है। एग्ज़ाम पैटर्न आप सब लोग जानते हैं कि सौ नंबर में है, ठीक है, वो बता दूंगा अभी मैं। कितने नंबर पर सिलेक्शन होगा ये बात बताएंगे। मैं टाइपिंग बताना चाहूँगा बच्चों को। हिंदी की टाइपिंग पच्चीस वर्ड पर मिनट है, पाँच अंक मिनट की होती है। इंग्लिश की तीस वर्ड पर मिनट है, ये भी पाँच ही वर्ड मिनट की होती है।
एक बच्चे ने मुझसे कमेंट्स करके पूछा था, सर क्या 125 ही वर्ड मिलेंगे या ज़्यादा? तो भैया इससे ज़्यादा भी छाप सकते हो, उसमें पे, पेपर में पहना आपका तो पहरा होता है उसमें तो बहुत आते हैं, वो तो ऊपर पैसे चलता रहता है। जैसे ये कंप्यूटर की डिस्प्ले है आपकी, यहाँ आपके शब्द आते आएंगे, ठीक है, और यहाँ जब तुम टाइप करोगे तो ये आपके शब्द छपेंगे, ठीक है। तो यहाँ 125 ही नहीं, वो तो ज़्यादा होते हैं, तो बस आपको तो बता दे, पता चल जाएगा कितने शब्द आपके छप गए हैं, ठीक है। आपके शब्द नीचे आते रहते हैं, फिर बाद में जब आपका टाइम पूरा हो जाता है तो फिर एक्यूरेसी नीचे एक्यूरेसी भी आती है, कितने शब्द छपे, कितनी मिस्टेक थी, सब नीचे आती हैं लिखकर। ऐसे अंग्रेजी में होता है, ठीक है भाई। रही बात ये, अब टाइपिंग की बात हो चुकी है, ठीक है, आपकी एग्ज़ाम की बात हो चुकी है। एग्ज़ाम कब तक होगा मैं आपको बताऊंगा। ये एग्ज़ाम जो है आपका, ये जून के लास्ट वीक, लास्ट वीक और जुलाई के फर्स्ट वीक, तो जब ये एग्ज़ाम होगा। तो अभी आपके पास जो है ऐसा मान लीजिए मार्च आधा है, अप्रैल, मई, जून, तीन माह यानी कि सौ दिन है आपके पास। आप सौ दिन का टारगेट लेके चलो, कितने दिन का? सौ दिन आपके पास है इस एग्ज़ाम के। कितने दिन हैं? सौ दिन इस एग्ज़ाम के हैं, क्योंकि अभी पंद्रह दिन, सोलह दिन मार्च के भी हैं और जून के, जुलाई के पहले वीक में एग्ज़ाम होगा। तो आपके पास सौ दिन है, सौ दिन में टारगेट करना है और सौ दिन में तैयारी कैसी करनी है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ जो है आपको सिलेक्शन कितने नंबर पर लेना है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है भैया। तो तैयारी के लिए मैं आपको बताऊंगा, पहला तो आपको Syllabus पता होना चाहिए। तो Syllabus आप सब बच्चों को पता है इस टाइम, Syllabus आप बच्चों को सबको पता है कि हिंदी जो है वो तीस प्रश्न है और तीस अंक के हैं, ठीक है। रीजनिंग जो है आपकी पंद्रह प्रश्न की है, पंद्रह ही प्रश्न है। आपका जीके और जीएस बीस प्रश्न है, बीस अंक है। कंप्यूटर आपका पंद्रह प्रश्न है, पंद्रह अंक हैं, ठीक है। वहीं पर यूपी स्पेशल आपके बीस प्रश्न हैं और बीस। तो आपके जो मेरिट बनाएगा, एक तो ये बनाएगा। आप कोशिश करो, अगर आप पढ़ने वाले हो थोड़े बहुत, तो आप कोशिश करो कि इस तीस में से, इस तीस में से, इस तीस में से आप कोशिश करो कि इस तीस में से आप पच्चीस लाने की कोशिश करो। इस रीजनिंग में पंद्रह में से तेरह लाने की कोशिश करो, ठीक है। इस कंप्यू यूपी में से ये तीन मेजर पार्ट हैं, यूपी में से सोलह क्वेश्चन लाने की कोशिश करो, ठीक है। जीके जीएस में बारह जोड़ रहा हूँ, कंप्यूटर में मैं आपको आठ जोड़ रहा हूँ। इसे कर ली, इतना स्कोर करो आपका पाँच और तीन आठ, आठ और आठ सोलह, सोलह और आठ के चौबीस, ऐसे चौबीस हो गए। देखो आठ तो ये हो गए, आठ ये और आठ ये, आठ के चौबीस, दो हासिल के, दो और एक तीन, तीन और एक चार, चार और एक पाँच, पाँच और दो सात। ये आपका जो है ना safe score है एवरेज अगर पेपर आया तो।
safe score. आप अपने मन में इतना मान के चलो, ठीक है, इतना मान के चलो। जैसा पेपर अभी पीछे आया था, जैसा पेपर अभी आया था junior assistant का, जो आपकी बारह सौ बासठ वाले थे, अगर ऐसा पेपर आपका है, अगर इस पेपर के सेम देखें, पेपर सेम देखते हैं, तो आपको ये स्कोर बिल्कुल सेफ है। और टाइपिंग के लिए आपको, टाइपिंग के लिए आपको 50 प्लस अंक से 55 प्लस, 55 प्लस चाहिए। टाइपिंग के लिए आपको इतने अंक चाहिए। मत कहना कि इसमें 48 चली गई थी, आपके बढ़ेगी इसमें, क्योंकि इसमें बच्चों को टाइम मिल गया है तैयारी का खूब, ठीक है। तो ये करना है safe score. ये आप ये समझ के चलिए कि टाइपिंग और अपने स्कोर में कम से कम 10 से 12 अंक का, 15 अंक का लेके चलो अंतर। अगर आपके पैंसठ भी बनते हैं तो ये समझ लीजिए उसका होना चाहिए। तो मान के चलिए अगर पेपर उस जैसा बना है, पेपर जे जे ए बारह सौ बासठ की तरह बना है, बारह सौ बासठ की तरह बना है, तो पैंसठ अंक आपके लिए सफिशियंट है, सेफ, और बिल्कुल समान समान बना है तो, और हल्का बना है पेपर तो आपके लिए कितने, सत्तर से बहत्तर अंक सफिशियंट है बिल्कुल, समझ गए नहीं। और अगर और ज़्यादा कठोर बना है, और ज़्यादा पेपर कठोर बना है, तो आप पचास और पचपन पर आप अपने आप को सेफ मान के चलेंगे। तो वो पेपर डिपेंड करता है, परंतु आपको हिंदी अपनी इस लेवल से तैयार करनी है, रीजनिंग आपको इस लेवल की तैयार करनी है, कम जी के अपना इस लेवल का तैयार करना है, ठीक है, आपको कंप्यूटर इस लेवल का तैयार करना है और यूपी इस लेवल की तैयार करनी है। अगर बात करें हम यूपी की, तो देखिए यूपी की क्लास हमने शुरू कर दी है, सात बजे से शाम को आती है। जीएस की क्लास शुरू कर दी है, सुबह को सात ए एम पर, सॉरी आठ ए एम पर आती है, आठ ए एम पर आती है। रीजनिंग और मैथ हमारी जो क्लास आती है वो रात को आठ बजे से आती है, आठ पी एम से आती है। अभी हिंदी और कंप्यूटर की क्लास हम लगाने वाले हैं, हिंदी और कंप्यूटर की क्लास आपकी लगाने वाले हैं, ये थोड़ा सा दिमाग में रखेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं आपकी यहाँ से, ठीक है, ये चीज़ें आपकी हैं। हिंदी हो गया, रीजनिंग हो गया, कंप्यूटर सी ए मतलब जी के जी एस हो गया, कंप्यूटर हो गया, यूपी हो गया, ठीक है भाई। अब बात आती है कि सर टाइपिंग करें या नहीं करें। कुछ बच्चे कह रहे हैं टाइपिंग करें या नहीं करें, ठीक है, टाइपिंग करें तो कितनी करें, नहीं करें तो कितनी करें। देखिए जो बिगिनर है, यानी कि क्या है, मान लो जो जिन्होंने अभी बिगिनर है, तो जो बिगिनर है टाइपिंग नहीं आती, टाइपिंग नहीं आती तो वो एक घंटा टाइपिंग करना शुरू कर दो। और जो ठीक ठाक है यानी कि औसतन है, एवरेज बच्चे हैं, और उनसे टाइपिंग जो है लगभग ऐसा मान के चलिए टाइपिंग 20 और 25 की आती है, कि 20 हिंदी की और 25 इंग्लिश की, अगर ये आती है तो ये टाइपिंग ना करें, ये केवल किसकी तैयारी करें, केवल एग्ज़ाम को बढ़ा चढ़ा के काम करें, ठीक है। ये बच्चे भी अपनी एक घंटे के साथ साथ एग्ज़ाम को जो है बढ़ा चढ़ा कर काम करें, क्योंकि तुम्हें पता है इससे बड़ी वैकेंसी आपको कहीं मिलने वाली है नहीं, इससे बड़ी वैकेंसी आपको कहीं मिलने वाली नहीं है, क्योंकि पचपन सौ बारह, पचपन सौ बारह की जो पोस्ट है ना, बहुत पोस्ट है बच्चा, पचपन सौ बारह बहुत पोस्ट है, इससे हाँ ज़्यादा पोस्ट कभी आई नहीं है। ये बहुत तकड़ी पोस्ट है, बहुत तकड़ी, इससे कमज़ोर पोस्ट नहीं मान के चलना, ठीक है, बहुत ज़्यादा पोस्ट है, ठीक है। और जैसे आयोग से जानकारी आएगी तो हम आपको ज़रूर अवगत कराएंगे। फिलहाल में एक दिन को हम जॉब प्रोफाइल इसकी लेकर आएंगे, कैसा कैसा होता है, क्या करना होता है, ठीक है। पूरी क्लास हमने बता दी, ये बता दिया, एग्जाम मैंने बता दिया कब होने वाला है, टोटल मैंने बता दिया, ठीक है भैया। चलिए तो मिलते हैं अगली जानकारी के लिए, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।